Hello everyone, welcome to my channel, good morning. और ये इस समय ना करीबन सुबह के पाँच बजने वाले थे जो मैं यहाँ पे बना रही हूँ बच्चों के लिए टिफ़िन के लिए नाश्ता। यहाँ पे बनाने वाली थी मैं आज स्टफ्ड आलू जो होता है ना, आलू भर के ब्रेड पकौड़ा, वो प्लेन वाला भी बनता है लेकिन मैं आलू भर के बना रही थी। तो सुबह सुबह मैं बहुत जल्दी उठ गई थी, करीबन चार बजे मैं उठ गई थी क्योंकि आलू बॉयल करना था, उसके बाद फिर उसको फ्राई करना था, तो टाइम लग जाता। पहले सुबह सुबह उठ के मैंने आलू चढ़ा दिया, उसके बाद ब्रश किया, फिर हल्का फुल्का घर में झाड़ू, क्योंकि अच्छे से झाड़ू लगाने का समय तो सुबह सुबह रहता नहीं है, बस जल्दबाजी में हल्का फुल्का लगा दिया था। और उसके बाद फिर मैं यहाँ पे आ गई थी, आलू बॉयल हो गया, फिर फ्राई किया, हल्का पंखा में रख के मैंने आलू को ठंडा किया, उसके बाद मैं यहाँ पे बना रही हूँ ब्रेड के पकौड़े। तो ऐसा है ना कि छोटी वाली है ना तृप्ति, उसको हर समय कुछ ना कुछ अलग टिफ़िन में चाहिए होता है, तो समझ में नहीं आता क्या दूँ क्या नहीं। तो ना ये ना हम हम हाउस वाइफ के लिए ना ये बहुत बड़ा टेंशन का काम होता है कि नाश्ते में क्या बनाएँ, दोपहर क्या बनाएँ, खान रात में क्या बनाएँ, समझ में ही नहीं आता कि क्या बनाएँ क्या ना बनाएँ। मतलब और बच्चे बोलते थे मम्मी ये नहीं खाना वो नहीं खाना ना, मतलब परेशान होने लगता है कि क्या बनाएँ और क्या ना दे। तो यहाँ वही मैं ब्रेड पकौड़ा बना रही थी। तो ये भी है ना कि तृप्ति को ब्रेड पकौड़ा ज़्यादा पसंद नहीं है, तो फिर अब मैं उसने कहा था मम्मी मेरे को एक ही ब्रेड पकौड़ा देना और प्लेन आलू भर के सैंडविच टाइप का बना देना। तो मैंने वो उसको बना के दोनों दे दिया था। और तानिया को तो पसंद है, तानिया को तो दोनों ही पसंद है, प्लेन वाला ही ऐसा वाला ही। और यही नाश्ता आज हम लोग भी बाद में कर लेंगे। तो बच्चे लोग का टिफ़िन वगैरह देने के बाद सारा बैग में पैक वगैरह कर दिया और तानिया भी यहाँ तैयार हो चुकी थी और तृप्ति तैयार होकर बैठी हुई थी। वो बोल रही थी मम्मी मेरे को पहले बाल बना दो। और, और ब्रेड पकौड़ा मैंने इन लोगों को कुछ खाने के लिए भी दे दिया था। ऐसे ये लोग ब्रेकफास्ट करके नहीं जाते हैं, लेकिन जब कुछ अच्छा बनता है तो खा लेते हैं। तो तृप्ति थोड़ा सा टेस्ट की, फिर खाई नहीं, वो बोली मम्मी मेरे को भूख नहीं है। और तानिया अपने ले, तानिया को तो बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वो लेके गई थी, वो खा रही थी। और बाहर लगी हुई थी बादल। और यहाँ पे फिर बच्चे लोग अब निकल रहे हैं स्कूल के लिए, तो मैं चलो आज छोटी सी वीडियो जाने का भी बना लेती हूँ। तो वही ये लोग स्कूल जा रहे थे, मुझे नीचे तक छोड़ने जाना होता है क्योंकि ताला लगा रहता है गेट में, तो खोल के फिर ये लोग भी बोलते हैं मम्मी चलो नीचे, खुला भी रहेगा ना फिर भी मुझे नीचे लेके जाते हैं ये लोग। उसके बाद बच्चे लोग के जाने के बाद फिर मैं लग गई वापस अपने काम पे। तो सुबह तो झाड़ू लगाया था, लेकिन वही है ना जल्दबाजी में लगाओ तो अच्छे से तो नहीं होता है, और कितना काम फैला रहता है, तो उनके जाने के बाद आराम से कर लेती हूँ मैं। तो उनको उनके जाने के बाद फिर ना ये एक दिन मतलब कुछ दिन से ना बारिश बारिश सा लगा हुआ था, तो जिस वजह से ना कपड़े सूखे नहीं थे एक दिन पहले, तो कुछ कपड़ा सूखा था और मतलब हल्की हल्की गीली थी, तो मैंने घर में हवा में पंखे में डाल दिया था। तो जो जो कपड़ा सूख गया वो सबको मैं फोल्ड कर लेती हूँ, जो नहीं सूखा उसको वापस मैं बालकनी में डाल दे रही थी। ऐसे तो बाहर आज धूप नहीं था, लेकिन फिर भी हवा में तो सूख ही जाता, हल्की हल्की हवा थी। तो वही तो ऐसे तो अभी जन्माष्टमी के बाद कुछ दिन तो मौसम ठीक था, दो तीन दिन, उसके बाद से तो इतना ज़्यादा मतलब गर्मी किया हुआ है अभी। तो ये कुछ पहले का है जिसमें बारिश बारिश सी हो रही थी, उस समय का वीडियो ये, इसलिए बारिश का मौसम था तो सूखा नहीं था। तो और जो कपड़े मैंने फोल्ड किए हैं उसको फिर मैं अपने अपनी जगह पे रख भी दे रही हूँ। ये पूरे जब बारिश का मौसम हो जाए ना तो घर पूरा धोबी घाट बन जाता है, चारों तरफ कपड़े ही कपड़े, बाहर सूखता नहीं है तो हवा में डालना पड़ता है घर में।
उसके बाद कपड़े वगैरह मैंने समेटे, गीले कपड़े डेल डाल दिए थे मैंने बालकनी में, जो सूख गए थे उसको मैंने फोल्ड करके अपनी जगह पे रख दिया। उसके बाद मैं यहाँ पे बेड वगैरह झाड़ के बेड अरेंज कर ले रही हूँ। ऐसे बेडशीट उठाना नहीं है, बेडशीट साफ़ ही है, बस इसको मुझे मुझे झाड़ना है। सुबह सुबह की झाड़ू तो बस बस हड़बड़ी में ही लगती है, बच्चे सोए रहते हैं। तो अभी अच्छा से मैंने डस्टिंग का काम सारा किया, बेड समेटा, जितना भी ड्रेसिंग टेबल फर्नीचर जो भी है सब पे इतने मोटे मोटे डस्ट बैठ जाते हैं, वो सब मैं डेली नहीं करती हूँ, दो दिन तीन दिन बीच में डस्टिंग का काम करती हूँ। अभी मतलब उतना ज़्यादा नहीं होता है, बारिश हो जाता है तो कुछ कम हो जाता है, लेकिन दो दिन में फिर भी ज़रूरत हो ही जाती है। और जब धूल का समय होता है तब तो डेली क्या दिन भर में कितना बार भी करो फिर भी कम पड़ जाता है, लेकिन अभी उतना नहीं होता है। फिर अभी डस्टिंग वगैरह का काम करके फिर मैं लगा ले रही हूँ झाड़ू पूरे घर में। उसके बाद लगाऊंगी पोछा। तो पोछा का तो मैंने वीडियो इसमें नहीं लिया है, <clears throat> सिर्फ झाड़ू तक का ही है। और इस ब्लॉग में ना दो दिन का वीडियो मैंने ऐड किया है। ये मॉर्निंग से मैंने स्टार्ट किया था, बस मॉर्निंग का ही रूटीन इसमें शेयर हुआ। फिर आगे मैं ना किसी कारण से वीडियो नहीं बना पाई, हुआ क्योंकि मैं मुझे थोड़ा ना बाद में सिर में काफ़ी दर्द होने लगा। ऐसे हो ही रहा था सुबह सुबह, लेकिन कम था, बाद में ज़्यादा होने लगा तो मन ही नहीं किया वीडियो आगे कंटिन्यू करने का। और पोछा का तो इसलिए नहीं लिया क्योंकि काम करो ना वीडियो के साथ में तो काम ही इतना लेट होने लग जाता है। बच्चे घर में रहते हैं तो भी वीडियो तो बनाने चाहते नहीं, और खैर आज तो वो स्कूल ही गए हुए थे। तो फिर कैमरा लगाओ स्टैंड में तो बार बार जाओ, यहाँ घुमाओ वहाँ घुमाओ, तो मेरा मन ही नहीं किया आगे फिर वीडियो कंटिन्यू करने का। और फिर बाद में तो मेरा सिर दर्द करने लगा तो मन नहीं किया, तो फिर मैंने इस वीडियो में यहीं तक झाड़ू तक का ही बस इसमें वीडियो है। और दूसरा जो है वो नेक्स्ट डे का मैंने इसमें दो दिन का वीडियो मैंने इसमें ऐड किया है। तो बस यहाँ मैं पूरे घर में इसी तरह से झाड़ू लगा ले रही हूँ। और झाड़ू लगाने के बाद फिर वही मैं पोछा लगाऊंगी। और पोछा लगाने के बाद तो आज का नाश्ता वगैरह तो हमारा वही रहेगा, ब्रेड ब्रेड पकौड़ा जो मैंने उनको दिया था वही हम भी खा लेंगे। और उसके बाद फिर इसमें जो भी हो दोपहर का खाना, तो इसमें दोपहर का तो मैंने कुछ ऐड किया नहीं, नेक्स्ट डे का मैंने ऐड किया है। तो फिर देखिए ये ना दोपहर का है, लेकिन ये है नेक्स्ट डे का। उस दिन तो मैंने कुछ कंटिन्यू ही नहीं किया, मन ही नहीं किया और तबीयत भी बिगड़ गई थी इसलिए। और इस दिन लेकिन बच्चों की छुट्टी थी, दोपहर में मैंने यहाँ पे वीडियो स्टार्ट किया है। तो आज बच्चे घर में ही थे, तो यहाँ मैं बना रही थी पपीता का दाल, मतलब मूंग के दाल में पपीता डाल के। तो पपीता को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया था। उसके बाद उसमें मैंने हल्दी नमक डाल के उसको मैं थोड़ा सा भून ले रही हूँ। और फिर उसको मैं मूंग दाल डाल के फ्राई करके हल्दी नमक दे के पानी डाल के उसमें पका लूँगी। और दूसरी तरफ बन रहा है आलू का भुजिया। तो सिंपल सा प्लेन सा आज का लंच मैं बना रही थी, ये पपीता डाल के दाल और आलू की भुजिया। तो पपीता ना अच्छा होता है, खाना चाहिए, लेकिन बच्चे खाने नहीं चाहते, सब्जी बनाओ तो बिल्कुल भी नहीं। तो इसे दाल में डाल के बना देती हूँ ना, तो फिर थोड़ा बहुत वो लोग भी खा लेते हैं और अच्छा लगता है दाल में डाल के बना के, मैं बनाती हूँ बीच बीच में। और उसके बाद फिर देखिए ना बीच में ये मैं खाना बना ही रही थी तो यहाँ पे आया फ्लिपकार्ट से पार्सल, फ्लिपकार्ट से नहीं अमेजोन से था ये ये मैंने मंगाया था। मैं भी पहली बार ट्राई कर रही हूँ, सबने कहा बहुत अच्छा होता है, तो इसलिए ये, ये मेहंदी है बाल में लगाने वाला, तो मैं ट्राई करके देखती हूँ कितना अच्छा होता है।
उसके बाद फिर यहाँ देखिए आलू का भुजिया बन गया था तो आज तो बच्चे घर में ही थे, तानिया नहा वहा के आए तो होता है ना कि नाश्ता तो हो चुका था, लेकिन नहाने के बाद हल्की भूख लगी जाती है। तो यहाँ पे तानिया बोली, मैं मुझे भूख लगा है तो मुझे भुजिया और रोटी दे दो। कि सुबह मैंने नाश्ते में रोटी बनाया था तो वो था बचा हुआ तो फिर वही मैं उसको दे दूँगी और यहाँ मैं दाल में तड़का लगा रही हूँ। तो मिर्ची, हरी मिर्च और प्याज बस और थोड़ा सा जीरा ये डाल के मैं उसमें तड़का लगा ली। और तानिया यहाँ खुद से अपना वीडियो बना रही थी, बोले मम्मी रुको मैं टेस्ट करके बताती हूँ कि आलू का भुजिया कितना टेस्टी बना है। क्योंकि तानिया को ना आलू का भुजिया बहुत ज़्यादा पसंद है और तृप्ति को फिर नहीं है पसंद, यही दिक्कत हो जाता है, एक को एक पसंद, एक को एक पसंद, खाने में समझ में नहीं आता क्या बनाऊँ और क्या ना बनाऊँ, सुबह शाम का टेंशन। तो सिंपल सा खाना था तो फिर मैंने यहाँ बनाया था पापड़, वो चिप्स वगैरह मैंने तला था और ये केले की छिलके की चटनी है, बहुत टेस्टी लगता है। तो ये मेरा आज का खाना में था दाल, पपीता डाल के दाल, आलू का भुजिया, पापड़, चिप्स और केला के छिलके की चटनी और सैलड मतलब खीरा। तो यहाँ पे फिर ना खाने पीने के बाद थोड़ा सा रेस्ट वगैरह किया, फिर ये शाम का समय हो रहा है, तृप्ति यहाँ बना रही थी ब्रेड पिज़्ज़ा। तो इसका खुद का मन रहता है ना तो फिर ये किसी को करने नहीं देती है। मैंने कहा मैं हेल्प कर देती हूँ, तो बोले नहीं मैं सब कुछ खुद करूँगी, आप जाकर बैठो। इसकी इच्छा की बात होती है, इसकी मन होता है तो फिर ये बहुत कुछ करती है, नहीं मन होगा तो एक गिलास पानी भी नहीं देगी। मैं नहीं अब बच्चे हैं ना, बच्चे तो अपने मन के ही होते हैं, जो मन किया तो करते हैं। तो मैं आज बोली मम्मी मैं आज शाम का नाश्ता मैं खुद ही बनाऊँगी, तो ब्रेड पिज़्ज़ा और चाय दोनों चीज़ इसने खुद ही बनाया और हम सबको खिलाया था, खुद भी खाया था। और तानिया यहाँ कर रही थी पढ़ाई, और देखिए यहाँ पे चाय भी वो बना के लेके आई थी, पहले नाश्ता करवाया फिर यहाँ पे अब चाय। उसके बाद ना फिर ये अब रात का टाइम हो रहा, करीबन इस समय आठ बज रहा था, जो मैं यहाँ पे आ गई हूँ डिनर बनाने के लिए। तो तेल ख़त्म हो गया था तेल के डब्बे में, तो मैं यहाँ पे एक पैकेट तेल काट के यहाँ पे इसमें डाल दे रही हूँ। उसके बाद अब स्टार्ट करूँगी खाना। तो अभी ना खिड़की उड़की देखिए किचन का सारा बंद करके रखा हुआ है, क्योंकि ना इतना ज़्यादा कीड़ा आ जाता है ना, वो होता है ना गंद करने वाला कीड़ा गंदगी, वो आ जाता है और उसके बाद फिर उसमें पूरे में बदबू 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 सब फैल जाता है चारों तरफ। इसलिए मैं यहाँ पे खिड़की वगैरह बंद कर दी थी। लेकिन जब मैं बनाने लगी ना तो पूरा धुआँ धुआँ फैल रहा था घर में, जिस वजह से मैंने थोड़ा सा खिड़की खोल दिया, इतने में कीड़ा आने लगा। तो यहाँ मैं बना रही थी परवल का भरवा, तो मैंने दो बड़े प्याज कट करके दिए थे, उसमें फिर मैंने ना मसाले में मैंने हरी मिर्च, लहसुन, जीरा और जो परवल का बीज होता है ना उसको मैंने एक साथ पीस लिया था, उसमें मैंने फिर डाला और प्याज भुन गया तो फिर से मैंने पाउडर में मैंने जीरा पाउडर, नमक, मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला दे के मैं इस मसाले को अच्छी तरह एकदम सूखा सूखा भून लूँगी। तो देखिए एकदम अच्छे से सूखा सूखा भून चुका था, तो एक प्लेट में इसको डाल के और थोड़ा सा पंखे में मैं डाल दिया ठंडा होने के लिए, ठंडा हो जाएगा तो मैं इसमें भरूँगी। तो ये भरने का मैंने इसमें नहीं दिखाया था परवल का, तो यह मैंने सारा परवल में मैंने सारे मसाले भर लिए और उसके बाद फिर मैं इसको फ्राइंग पैन में थोड़ा सा तेल डाल के इसको मैं पका ले रही हूँ, एकदम एकदम लो फ्लेम में, पूरे लो फ्लेम में। ऐसे परवल को ना हल्का सा भाप के भी बनाते हैं, लेकिन मैं भाप के नहीं बना रही हूँ, ऐसे बना रही हूँ। लो फ्लेम में बनाने से अच्छे से थोड़ा टाइम लगता है लेकिन पक जाता है और जल्दी ख़राब नहीं होता है ये, मतलब कल तक भी रह जाएगा। भापा हुआ ना थोड़ा ख़राब हो जाता है जल्दी।
बस यही है कि ना इसको पूरा एकदम लो फ्लेम में पकाना होता है ताकि वो आराम से पक जाए, नहीं तो फिर तेज़ में तो जल जाएगा। तो देखिए बन के हो गया तैयार। अब यहाँ बना रही हूँ मैं रोटी। तो आज के रात के ना खाने में बस यही रहेगा, रोटी और परवल का भरवा। आई होप आप लोगों को यह ब्लॉग अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके भी बताइएगा आप लोगों को यह वीडियो कैसी लगी। और बस यहाँ पे मैं बना ले रही हूँ रोटी। और बस इसके आगे कोई वीडियो कंटिन्यू नहीं कि बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी बनाते बनाते, तो मैं कर रही हूँ अपने वीडियो को यहीं पे एंड और मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।